हेलो डियर, तो आप सभी जितने भी डियर स्टूडेंट हैं, आप लोगों का जो है ये डिमांड था कि सर कुछ जो है बॉडी से रिलेटेड मतलब एनाटॉमिकल क्वेश्चन लाइए। तो चलिए आज एनाटॉमिकल फिजिकल रिलेटेड हम लोग क्वेश्चन लेकर आ रहे हैं, जो क्वेश्चन वाकई में आप देखिएगा तो लगेगा कि हाँ हम कुछ पढ़े हैं। एकदम one liner theoretical basic concept clear होगा, तो वीडियो को अच्छे से समझिएगा। चलिए लगभग हम यहाँ पे पचास से सत्तर के आसपास जो है आपको वन लाइनर और बेस्ट क्वेश्चन जो बन सकता है उससे रिगार्डिंग मैं आपको थ्योरिकल कहिए या वन लाइनर कहिए, बात वही है जिसमें आप बहुत अच्छे अच्छे चीज़ को आज समझेंगे। तो चलिए करते हैं शुरू। उससे पहले बता दें आप लोगों को कि यह वीडियो नंबर जो है आपका बावनवा नंबर का वीडियो है और आप लोग अच्छे से देखिएगा। और शाम में एमसीक्यू क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आता ही है, तो मैं अब कोशिश करता हूं कि ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों को कम समय है तो ज़्यादा से ज़्यादा अच्छा अच्छा क्वेश्चन लाएँ ताकि आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट मिल सके। तो चलिए आज हम बावनवा मतलब 52 नंबर क्वेश्चन के वीडियो के साथ स्वागत करता हूँ। अभी तक हम इससे पहले इक्यावन वीडियो तक कर चुके हैं, अगर आप नहीं देखे हैं तो जाकर ज़रूर देखना चाहिए। चलिए करते हैं शुरू। पहला प्रश्न है कॉक्लिया। कॉक्लिया का संबंध हियरिंग से है। सबसे पहले आपको जहां भी कॉक्लिया वर्ड आ जाएगा समझ जाइएगा कि यह जो है हियरिंग से रिलेटेड है और यह एक कान का अंग है। एरिथ्रोसाइट आरबीसी के संश्लेषण के लिए विटामिन बी ट्वेल्व एवं आवश्यक है। एरिथ्रोसाइट हम लोग जो है आरबीसी को कहते हैं, ल्यूकोसाइट डब्ल्यूबीसी को कहते हैं। तो आरबीसी के संश्लेषण के लिए, सिंथेसिस के लिए विटामिन बी ट्वेल्व के जो है होना आवश्यक होता है, समझ गए। आगे है कहता है विटामिन बी ट्वेल्व को साइनोकोबालामिन भी कहते हैं, इसका रासायनिक नाम साइनोकोबालामिन है, याद रखिएगा। सेरेब्रम, जो कि आपका सेरेब्रम किसका भाग है पता है? सेरेब्रम में पाए जाने वाली गायरी या कन्वॉल्शन, कन्वॉल्यूशन इसका सरफेस एरिया बढ़ा देता है। तो जो सेरेब्रम होता है, इस सेरेब्रम में जो गायरी पाया जाता है या फिर कन्वॉल्यूशंस, कन्वॉल्यूशंस होता है, इसका सरफेस को बढ़ा देता है। आगे है आयोडीन थायरोक्सिन हार्मोन के सिंथेसिस के लिए आवश्यक है। My dear, iodine जो आप खाना से प्राप्त करते हैं पोषण से, वह थायरोक्सिन हार्मोन के सिंथेसिस के लिए आवश्यक होता है, समझ गए। आगे है my dear, आपको एक एक चीज़ समझाएंगे। कहता है बायां लेफ्ट वेंट्रिकल, बायां निलय हार्ट का सबसे बड़ा एवं वैस्कुलर चैम्बर होता है। My dear आपको समझना है कि हार्ट में चार लेयर होता है, ए होता है राइट साइड और ए होता है लेफ्ट साइड, समझ गए। तो नीचे वाला वेंट्रिकल, ऊपर वाला एट्रियम। तो जो ये लेफ्ट वेंट्रिकल है बायां वाला, यह हार्ट का सबसे बड़ा एवं वैस्कुलर चैम्बर होता है, क्योंकि यहाँ पे हार्ट शुद्ध जो है ब्लड को यहीं से जो है इसी लेफ्ट वेंट्रिकल से पंप होता है और ओटा में, समझ रहे हैं। आगे चलिए, आगे कहता है, यहाँ पे देख लीजिए, कहता है प्लाज्मा में कार्बन डाइऑक्साइड का सर्वाधिक ट्रांसपोर्शन बाइकार्बोनेट आयन के रूप में होता है। एक्सपोर जो है अप्रोक्सीमेटली जो है सत्तर परसेंट, लगभग सत्तर परसेंट के आसपास प्लाज्मा में कार्बन डाइऑक्साइड का जो है सर्वाधिक ट्रांसपोर्शन जो है बाइकार्बोनेट आयन के रूप में होता है। स्किन बॉडी टेम्परेचर के रेगुलेशन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है, मतलब स्किन त्वचा जो है शरीर के तापमान को नियमन करने में सबसे बड़ा भूमिका निभाती है। आगे है ह्यूमन बॉडी में, मानव शरीर में सी एस एफ सेरेब्रो स्कूल जो है सेरेब्रो स्पाइनल फ्लूइड जो होता है, जो आपके स्पाइनल में होता है, यह जीरो पॉइंट फाइव एम एल प्रति मिनट की रेट से सीक्रेट होता रहता है। तो आपको पता है कि ह्यूमन बॉडी में सी एस एफ पाया जाता है, यह जीरो पॉइंट फाइव एम एल प्रति मिनट रेट से सीक्रेट होता है। सेरिबेलम बॉडी बैलेंस एवं मूवमेंट का नियमन का केंद्र है। आपको एग्जाम में पूछ देगा कि मस्तिष्क का सेरिबेलम जो भाग है यह क्या कार्य करता है, तो यह बॉडी को संतुलन और मूवमेंट का जो है कार्य करता है, केंद्र माना जाता है। डर्मिस में पाए जाने वाला इलास्टिन तंतुओं की उपस्थिति के कारण यह लचीली होती है, जबकि मजबूती का कारण कोलेजन तंतु होते हैं। आपको समझना होगा, एक होता है डर्मिस, एक होता है एपिडर्मिस। तो my dear dermis में जो पाए जाने वाला इलास्टिन तंतु होता है, फाइबर होता है, इस इलास्टिन फाइबर के कारण यह लचीली होती है, जबकि मजबूती इसमें कोलेजन फाइबर्स के कारण होता है, याद रखिएगा। चलिए आगे हम लोग फिर से देखते हैं। कहता है ह्यूमन बॉडी में पाए जाने वाली जो मैमरी ग्लैंड्स है श्वेत ग्रंथिया का रूपांतरण है। मीन्स कहता है कि ह्यूमन बॉडी में जो स्तन ग्रंथि पाया जाता है वह श्वेत स्वीट ग्लैंड्स का ही कन्वर्जन है, रूपांतरण है, समझ गए। कहता है यहाँ पे कि क्लाइटोरिस जो होता है मेल पेनिस के को रिस्पॉन्स होती है। मीन्स मीन्स इसका मतलब है कि जो क्लाइटोरिस जो फीमेल में होता है, जो उत्तेजित अंग होता है, वो जो है मेल के पेनिस के समान जो है होता है। जिस प्रकार से मेल के मेल के पेनिस में इरेक्शन आता है, उसी प्रकार से फीमेल के क्लाइटोरिस भी उत्तेजना देता है, समझ गए। आगे चलिए एक एक करके समझिए, बहुत अच्छा से आपको नॉलेज होगा। कहता है सियाटिक नर्व बॉडी में पाए जाने वाली सबसे बड़ी तंत्रिका है। सबसे बड़ी नर्व कौन है? सियाटिक नर्व, समझ गए। विजुअल एरिया ऑसिपिटल लोब में पाया जाता है, मतलब जो दृश्य क्षेत्र है वह किस लोब में पाया जाता है? ऑसिपिटल लोब में, याद रखिए। ऑरोटा में हाईएस्ट बीपी पाया जाता है, ऑरोटा में सबसे उच्चतम ब्लड प्रेशर पाया जाता है। क्यों? क्योंकि ऑरोटा में ही ब्लड जो है पंप होता है। ह्यूमन बॉडी में हार्ट थोरेसिक कैविटी में पाया जाता है। मनुष्य के जो हार्ट है, मनुष्य के बॉडी में जो हृदय होता है वह थोरेसिक कैविटी में पाया जाता है, याद रखने को। ओके, आगे है, कहता है my dear यहाँ पे कि sodium extra cellulose fluid E C F में पाए जाने वाला मोस्ट कॉमन केसन है। कहता है कि सोडियम जो है एक्स्ट्रा सेलुलो एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड ECF में पाया जाने वाला मोस्ट कॉमन केशन है। आगे है रीनल आर्टरी किडनी को ब्लड सप्लाई करती है। My dear ध्यान दीजिएगा, कहता है my dear कि जो रीनल आर्टरी होता है वह किडनी को ब्लड सप्लाई करता है। लाइपेज नामक एंजाइम जो है वसा के पाचन में सहायक है। तो इससे पहले ऑब्जेक्टिव्स में भी बताए थे कि लाइपेज जो है वसा के पाचन में सहायक होता है, समझ गए। कहता है बड़ी आंत की जो लॉन्गिट्यूडनल मसल्स लेयर है वह तीन डिस्टे, तीन डिस्टिंक्ट मसल्स बैंड बनाती है, जिन्हें जो है टिनाई कोली कहते हैं। प्रोटीन डाइजेशन का अंतिम उत्पाद एमिनो एसिड होता है। My dear protein का डाइजेशन से क्या मिलता है? तो प्रोटीन के डाइजेशन होने से एमिनो एसिड मिलता है, समझ गए। तो ये चीज़ें याद रखिएगा, एमिनो एसिड से प्रोटीन, प्रोटीन से एमिनो एसिड, ओके। आगे है, कहता है इंटेस्टाइनल जूस मतलब आंतरीय जो रस होता है वह एंटोरोजोकाइनेज नामक एंजाइम पाया जाता है। कहता है इंटेस्टाइनल जूस में आंत से स्रावित होने वाला जो रस होता है उसमें एंटेरोकाइनेज, एंटेरोकाइनेज नामक एंजाइम पाया जाता है। आपसे एग्जाम में पूछेगा कि इंटेस्टाइनल जूस में कौन सा जो है एंजाइम पाया जाता है, तो एंटेरोकाइनेज नामक एंजाइम पाया जाता है। राइट तथा left coronary artery ascending aorta की ब्रांचेज होती है। My dear right और लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी जो होती है वह असेंडिंग ऑरोटा की ब्रांचेज होती है, शाखा होती है। ऐसे प्रश्न पढ़िएगा, कॉन्सेप्ट क्लियर होगा तो एग्जाम में गलत नहीं कर पाइएगा। आगे है, कहता है पित्त क्षारीय पदार्थ होता है। बाइल जो है वह क्या होता है? क्षारीय होता है। ह्यूमरस ऊपरी पाद अपर लिम्ब में पाई जाने वाली बोन है। ह्यूमरस आपके बाह में पाया जाता है और यह जो है आपके अपर लिम्ब है, मतलब ऊपरी अंग का जो है ऊपरी पाद में पाए जाने वाला बोन है, हड्डी है। यकृत शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है, इसको आपको ध्यान में रखना है। आहार नाल एलिमेंट्री कैनल के भाग ग्रसिका में किसी भी प्रकार का पाचन नहीं होता है, यानी ओसोफेगस में किसी भी प्रकार का पाचन तो आपको ये याद करके रखना है my dear, my dear यहाँ पे जितने भी एएनएम के कैंडिडेट है कि आहार नाल के एक ग्रसिका यानी ओसोफेगस ऐसा भाग है जिसमें किसी भी प्रकार के डाइजेशन नहीं होता है, ओके। आगे कहता है इलियम छोटी आंत स्मॉल इंटेस्टाइन का भाग है। इलियम क्या है? इलियम छोटी आंत का भाग है, समझ गए। इलियम हो, ड्यूडिनम हो, जेजुनम हो, समझ गए। सबसे पहला भाग होता है जेजुनम, उसके बाद होता है ड्यूडिनम और उसके बाद होता है इलियम। यह तीन भाग होता है आपके स्मॉल इंटेस्टाइन का, समझ गए।
आगे है, आगे है कोलोन लार्ज इंटेस्टाइन का भाग है। कोलोन क्या है? यह बड़ी आंत का एक भाग है, समझ गए। आगे है थायराइड ग्रंथि शरीर की लार्जेस्ट इंडोक्राइन ग्लैंड है। अब आपसे एग्जाम में पूछ देगा कि शरीर के सबसे बड़ी जो है अंतःस्रावी ग्रंथि कौन है, तो वह थायराइड ग्रंथि है, समझ गए। थायराइड ग्रंथि वह सबसे जो है लंबी लंबी इंडोक्राइन ग्लैंड है, समझ गए, याद रखना है। आगे है, आगे है कहता है my dear human body में दो किडनी पाए जाते हैं। मूत्र वाहिनियाँ यूरेटर्स यूरिन को किडनी से मूत्राशय की ओर लेकर जाती है। मतलब दो यूरेटर होता है मूत्रवाहिनी, जो मूत्र को किडनी से जो है मूत्राशय की तरफ ले जाता है। इरिथ्रोपोएटिन, इरिथ्रोपोएटिन नामक हार्मोन सिक्रेशन किडनी के द्वारा होता है, याद रखिएगा। एरिथ्रोपोएटिन हार्मोन है जो किडनी के द्वारा जो है सिक्रेट किया जाता है, इसको आपको ध्यान में रखना है। आगे है कहता है किडनी शरीर से उत्सर्जी पदार्थों को बाहर निकालती है, वेस्ट पदार्थों को बाहर निकालती है। यूरिन को यूरिनरी ब्लेड से बाहर की ओर त्याग करने का कार्य मूत्रमार्ग यूरेथ्रा करता है। मतलब यूरिन मूत्र को मूत्राशय से बाहर त्याग करने का कार्य जो है वह आपका मूत्रमार्ग यूरेथ्रा करता है, समझ गए। आगे है मनुष्य, स्वस्थ मनुष्य द्वारा उत्सर्जित यूरिन में लगभग पंचा छियानवे परसेंट जो है पानी ही होता है, बाकी के चार परसेंट में जो है आपके कार्बनिक पदार्थ होते हैं। वृषण जिसे टेस्टिज कहते हैं नर की जनन ग्रंथियां हैं, रिप्रोडक्टिव ग्लैंड्स है, क्योंकि इसी टेस्टी यही टेस्टिज जो है सीमेन स्पर्म को बनाता है। आगे है अंडाशय, ओवरीज जो है मादा की जनन ग्रंथियां हैं, दो अंडाशय जो है दोनों साइड पाया जाता है, मनु पुरुष में भी दो टेस्टिज पाया जाता है, समझ गए। शुक्रजनक नलिकाएं टेस्टिज में पाई जाती है, मतलब सेमिनल जो स्पर्मेटिक जो वेसल्स होता है वह टेस्टिज में ही पाया जाता है, क्योंकि यही शुक्रजनक जो नलिका होता है यह शुक्र का जनन करता है, मतलब शुक्राणु को बनाता है टेस्टिज में। शुक्रजनक नलिकाएं शुक्राणुओं का निर्माण करती है, वही चीजें मैंने अभी बताया, ठीक है ना। आगे है यहाँ पे देख लीजिए, कहता है मनुष्य का कान श्रवण का संतुलन अंग होता है। मनुष्य का जो कान होता है वह सुनने का संतुलन बनाता है, यह जो है श्रवण संतुलन अंग है। मनुष्य के मिडिल ईयर में तीन श्रवण अस्थियां ऑडिटोरी ऑसिकल्स पाए जाते हैं। कहता है मनुष्य के मध्य, मध्य कान में तीन जो है ऑडिटोरी ऑसिकल्स पाया जाता है। कोर्टी का अंग ऑर्गेन ऑफ कॉर्टी मनुष्य के कान में पाया जाता है। कोर्टी का अंग मनुष्य के कान में पाया जाता है। कोर्टी का अंग श्रवण संवेदी अंग है। कोर्टी का जो अंग है यह सुनने से संबंधित अंग है, ठीक है। कहता है त्वचा ह्यूमन बॉडी का सबसे बड़ा अंग होता है। लेबिया मेजोरा बाह्य मादा जननांग है। लेबिया मेजोरा जो होता है वह क्या होता है? वह मादा का, स्त्री का बाह्य जननांग है। मायोमेट्रियम यूट्रस के चारों ओर पाई जाने वाली सबसे मोटी परत है जो मध्यम परत में होता है, मायोमेट्रियम, समझ गए।
मायोमेट्रियम यूट्रस की मध्य परत होती है और यह सबसे बड़ा परत भी यही होती है, समझ गए। यूट्रस नाशपाती के आकार का अंग होता है। पीयूष ग्रंथि ब्रेन में स्थित होती है, इसको ध्यान में रखना है। एड्रीनल ग्लैंड किडनी के ऊपर स्थित होता है। दो किडनी है, दो किडनी होता है, दोनों के ऊपर आपके एड्रीनल ग्लैंड होते हैं, समझ गए। फैलोपियन ट्यूब को यूटेराइन ट्यूब्स भी कहते हैं, फैलोपियन ट्यूब को यूटेराइन ट्यूब्स भी कहते हैं। ये सब चीज़ें आपको क्लियर होनी चाहिए क्वेश्चन बनाने के लिए। मानव मादा में मतलब मानव के स्त्री में एक जोड़ी फैलोपियन ट्यूब्स पाई जाती है, तभी जाके दोनों जो है अंडाशय के तरफ जो है प्रवेश करता है, समझ गए ना। अब आगे है, कहता है जाइ-, जाइगोमेटिक अस्थियों को चिक बोन भी कहते हैं, मतलब जाइगोमेटिक अस्थि को चिक्स बोन भी कहते हैं। फ्रंटल क्रेनियम में पाई जाने वाली बोन है। फ्रंटल जो होता है वह क्रेनियम मतलब कपाल में पाई जाने वाली बोन है। आगे है मनुष्य में बारह जोड़ी पसलियाँ रिब्स पाई जाती है। ओके, स्टर्नम को ब्रेस्ट बोन भी कहते हैं। स्टर्नम जो होता है इसे ब्रेस्ट बोन छाती की हड्डी कहते हैं। क्लेविकल को सोल्जर बोन जो है कहते हैं और क्लेविकल को ब्यूटी बोन भी कहते हैं, इसको ध्यान में रखना है। आगे है कहता है स्केलेटल मसल्स रेखित एवं अनैच्छिक प्रकार के होती है। स्केलेटल मसल्स जो होता है वह स्ट्रिएटेड मतलब रेखित एवं ऐच्छिक वॉलेंटियर प्रकार की होती है। ऐसे नोड को हृदय का पेसमेकर कहा जाता है। यदि ऐसे नोड इम्पल्स ऑरिजिनेट नहीं कर पाती है तो एवी नोड द्वितीयक पेसमेकर की तरह कार्य करती है। अगर ऐसे नोड जो नेचुरल रूप से होता है यह कार्य नहीं कर पाए तो जो है एवी नोड द्वितीयक पेसमेकर के रूप में काम करता है, समझ गए। आगे है रेटिना आई की इनर मोस्ट लेयर होती है। रेटिना आँख की सबसे भीतरी जो है लेयर होती है, समझ गए। रक्त ब्लड जो है बॉडी वेट का लगभग सात से नौ परसेंट जो है होता है, मतलब कुल वजन का सात से नौ परसेंट जो है आपके बॉडी वेट का ब्लड होता है। प्लाज्मा रक्त का लगभग पचपन परसेंट भाग बनाता है। प्लाज्मा जो है कुल रक्त का पचपन परसेंट भाग होता है, जबकि रक्त कणिकाएं लगभग पैंतालीस परसेंट होता है। प्लाज्मा पचपन परसेंट और इधर पैंतालीस परसेंट जो बच जाता है रक्त में, इसमें आपके आरबीसी होता है, समझ गए, इसमें आपके डब्ल्यूबीसी होता है, इसमें आपके प्लेटलेट्स होता है। तो ये सब रक्त रक्ताणु होता है, समझ गए, रक्त कणिकाएं होता है, ब्लड कार्पसेल्स होता है जो पैंतालीस परसेंट होता है और पचपन परसेंट जो है आपके प्लाज्मा होते हैं। ओके, क्लोटिंग फैक्टर रहित प्लाज्मा सीरम कहलाता है। जिस प्लाज्मा में प्लाज्मा में क्लोटिंग फैक्टर नहीं होता है और वैसे प्लाज्मा को हम लोग सीरम कहते हैं, ठीक है ना। आगे है एक एडल्ट ह्यूमन बीइंग में ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट मतलब जी एफ आर एक सौ पच्चीस एम एल प्रति मिनट होता है, इसको ध्यान में रखना है।
आगे है स्टोमेक आहार नाल का एलिमेंट्री कैनल का सबसे फूला हुआ भाग है जो कि जे शेप में जो है होता है। तो स्टोमेक यानी आमाशय किस शेप में होता है? तो स्टोमेक जो है जे शेप में, कुछ ऐसे ही जे शेप में होता है, समझ गए, इसको याद रखना है। लाल रुधिर कणिकाएं आरबीसी का डायमीटर लगभग सात माइक्रोन होता है। तो my dear जो आरबीसी का डायमीटर जो होता है लगभग सात माइक्रोन होता है, याद रखिएगा। वाटर का अर्धपरागमय झिल्ली सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन द्वारा अपनी हाई कॉन्सेंट्रेशन से लो कॉन्सेंट्रेशन की ओर मूव करना परासरण कहलाता है। तो परासरण का मतलब होता है कि अर्धपरागमय झिल्ली से जो है अर्धपरागमय झिल्ली से द्वारा अपनी हायर सांद्रता से निम्न सांद्रता की ओर मूव करना ही परासरण कहलाता है। लीवर उदर गुहा में राइट साइड में स्थित होता है। यकृत लीवर जो होता है एब्डोमिनल कैविटी में राइट साइड में स्थित होता है। तो मैंने आपको बहुत सारे प्रश्न जो है वन लाइनर मैंने आपको यहाँ पे बताया। एक वीडियो और करा देंगे जहाँ पे आपको सारा के सारा जो है कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा, ठीक है, बॉडी से रिलेटेड क्वेश्चन और बाकी जो ऑब्जेक्टिव करा रहे हैं वो पढ़ते रहिए। आपके लिए हर एक प्रश्न जो कराते हैं वह बेनिफिट वाला है, अच्छे से पढ़िएगा ध्यान से तो यूजफुल होगा, वरना अब तो रटने से कुछ नहीं होगा, समझ गए। अगर आपको नहीं समझ में आए तो वीडियो को रोक दीजिए और रोक के देखिए कि क्या लिखा हुआ है, उसको खुद से पढ़िए, खुद से समझिए, समझ गए ना। तो ये सारा चीज़ है, तरीका मैंने आपको पढ़ा दिया। हम मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, अपना ख्याल रखिएगा, तब तक के लिए टेक केयर, धन्यवाद।